Hello everyone, welcome to my channel Asha's lifestyle. आज हम शेयर करेंगे बहुत ही यमी और टेस्टी सी matar paneer की Recipe. और ये matar paneer की Recipe काफ़ी कम मसाले से मैंने बनाई है और एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल आप बोल सकते हैं, हलवाई स्टाइल बोल सकते हैं, वैसी लग रही है और बहुत ही कम मसाले यूज़ करें तो आप इस तरीके की सब्ज़ी अगर आप बनाएंगे तो आपके हेल्थ के लिए भी अच्छा होगा और आपका टेस्टी खाना भी हो जाएगा। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और जो भी इसमें मैंने इंग्रेडिएंट्स डाले, जो मैंने मसाले डाले, वो आपको पता चल जाएगा। तो चलिए Recipe स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने ले लिया है दो प्याज, दो मिर्ची, लहसुन और अदरक। हमने इसको चॉप कर लिया है प्याज को बारीक बारीक। यहाँ पे हमने बड़ी इलायची ली है, यहाँ पे हमने दालचीनी ली है। उसके बाद हम यहाँ पे चार पांच काली मिर्च लेंगे। यहाँ पे हमने दो लौंग ली है, छोटी इलायची ली है, काजू लिया है और लहसुन लिए हैं काफ़ी सारे, और अदरक और हरी मिर्ची। तो ये सारे हमारे इंग्रेडिएंट्स हो गए। अब हम इसको फ्राई करेंगे थोड़े से ऑयल में, क्योंकि ग्रेवी बनानी है हमें। जो फ्राई करके ग्रेवी बनाते हैं उसका जो फ्लेवर आता है वो बहुत ही यमी आता है और मार्केट में भी आजकल ऐसे ही बनता है। तो ये हमने कढ़ाई में तेल डाला और तेल गर्म हो गया तो हमने सबसे पहले डाली है बड़ी इलायची, उसके बाद हमने डाली है लहसुन और अदरक, और इसके बाद दो हरी मिर्च और दालचीनी भी डाल दी है। और इसको थोड़ा सा फ्राई होने के बाद हम इसमें डालेंगे लौंग और इसमें हम डालेंगे काली मिर्च जो चार पांच हमने ली थी और दो छोटी इलायची। तो यहाँ हमारे सारे मसाले हो गए हैं। अब हम यहाँ पे प्याज डाल देंगे और प्याज को भी थोड़ा सा भून लेंगे। और जब प्याज हमारा भुन जाए तो यहाँ पे हम डालेंगे दो लाल मिर्च। और लाल मिर्च मैंने लेट इसलिए डाली है थोड़ी सी, वो मैं आपको बताती हूँ, बिकॉज़ लाल मिर्च अगर हम स्टार्टिंग में डालते हैं जब तेल गर्म होता है तो लाल मिर्च बहुत जल्दी काली हो जाती है। तो वो काले हो जाने के बाद उसका जो फ्लेवर है वो अच्छा नहीं आता, इसीलिए हम इसको थोड़ा सा लेट डालेंगे प्याज के बाद, बिकॉज़ ये थोड़ी सी पक भी जाएगी तो इसका फ्लेवर बहुत यमी आएगा ग्रेवी में, तो इसलिए आप इसको लेट डालिएगा। ये मेरा आ, मानना है, बाकी आप अगर पहले डालें तो भी कोई इशू नहीं है। इसके बाद जब सारे मसाले अच्छे से थोड़े गोल्डन हो जाए, लाइट गोल्डन, फिर हम लास्ट में डालेंगे काजू। और काजू हम लास्ट में इसलिए डालते हैं बिकॉज़ काजू अगर हम पहले ही डाल देंगे बाकी मसालों के साथ तो काजू बहुत जल्दी जल जाते हैं, तो इसलिए आप काजू को लास्ट में डालें जब मसाले का लाइट गोल्डन कलर हो जाए। तो अब हम इसको थोड़ा भून लेते हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर काफ़ी चेंज हो गया है। तो बस यहाँ पे हमें गैस ऑफ करनी है और इसके बाद तब तक हम मटर वटर धो लेते हैं, वो ठंडा हो रहा है। मटर धोने के बाद मैंने इसको गैस में रख दिया है बॉईल होने के लिए। ये फ्रेश मटर है हमारा, फ्रोज़न मटर नहीं है, बट फिर भी उसको थोड़ा बॉईल किया है मैंने। अब यहाँ पे हमने टमाटर लिए हैं चार और उसको चॉप कर लिए हैं। अब हम बनाएंगे यहाँ पे ग्रेवी। तो मैं सबसे पहले ले रही हूँ ये जो प्याज वाला मिक्सचर है, ठंडा हो गया है, इसको ग्रेट कर लेंगे। अब इसको हम एकदम फाइन ग्रेट कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है, एकदम अच्छा पेस्ट बन गया, काफ़ी अच्छा कलर आया है। अब हम टमाटर पीस लेंगे और टमाटर की प्यूरी भी रेडी हो गई है। तो बस अब इसके बाद हम यहाँ पे पनीर लेते हैं, अमूल का फ्रेश पनीर, और इसको हम बड़े बड़े पीस में काट लेते हैं। तो मैं इसको काफ़ी सिंपल पीस में काट रही हूँ, आपको जैसे पीसेस अच्छे लगते हैं आप वो पीस में इसको कट कर सकते हैं। मैं इसको लंबे लंबे पीस में कट कर रही हूँ, मीडियम पीस जो होता है पनीर का वैसा। तो हम सारे पनीर को अभी फटाफट से काट लेंगे। और हाँ, आप पनीर को जब ओपन करें उससे पहले एक बार पनीर को साफ़ पानी से ज़रूर धो लें और उसके बाद कट करें। तो यहाँ पे मैंने लिया है आ, दो पैकेट पनीर, बिकॉज़ हम मैंने ज़्यादा सब्ज़ी बनानी है। सो अगर आपको कम मेंबर है तो आप एक एक पनीर से हो जाएगा, एक पैकेट पनीर से। तो यहाँ पे मेरी सारी पनीर चॉप हो गई है और अब हम फिर से कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई को गर्म होने देंगे। फिर इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल, एक से डेढ़ चम्मच, ज़्यादा तेल नहीं डालना है। और अब हम यहाँ पे सारी पनीर डाल देंगे। हमें पनीर को लाइट गोल्डन होने तक थोड़ा सा फ्राई करना है, क्योंकि जब आप matar paneer में फ्राई करके पनीर डालेंगे तो उसका फ्लेवर तो बहुत मज़ेदार आता है। मतलब आप कभी ये Recipe बना के देखिएगा तो आप मुझे ज़रूर याद करिएगा, क्योंकि ये Recipe बहुत ही सिंपल, कम मसाले में और बहुत ही टेस्टी Restaurant Style बिल्कुल आप घर पे बना सकते हैं। तो ये देखिए पनीर का कलर चेंज हो गया है, अब ये गोल्डन कलर में हो गया। तो इसको भी हम गैस ऑफ कर देंगे। मटर भी बॉईल हो गया है। तो यहाँ मेरे सारी चीज़ों की तैयारी हो गई है। मैंने यहाँ दो तेज़ पत्ता, दो लाल मिर्च ली है, टमाटर की प्यूरी है, यहाँ प्याज और लहसुन वाला प्यूरी है और ये मटर भी बॉईल हो गया और यहाँ पे पनीर भी फ्राई हो गया। तो चलिए अब हम फटाफट से सब्जी को बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है मस्टर्ड ऑयल, तेल गरम हो गया है तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है जीरा। जीरा थोड़ा सा काला हो जाएगा, हल्का सा गोल्डन मतलब ब्राउन। और उसके बाद हम डालेंगे तेज़ पत्ता और उसके बाद लाल मिर्च और उसके बाद हम यहाँ प्याज लहसुन वाला पेस्ट डाल देंगे। ये देखिए, तो और बस इसको अब हमें तीन से चार मिनट के लिए भूनना है। तो इसको हम पहले अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़े से ड्राई मसाले डालेंगे। तो जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए, आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है अभी, बट अभी कलर और भी आएगा। तो बस ये एक बार अच्छे से जब मिक्स हो जाए तो हम इसमें सबसे पहले डालेंगे हल्दी और हल्दी को हम एक बार मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर, थोड़ा सा खट्टापन के लिए, थोड़ा सा चटपटी बने सब्जी खट्टी मीठी, तो अमचूर पाउडर। और अब हम ये इसको मिक्स कर लेते हैं एक बार अच्छे से।
तो ये देखिए दो तीन मिनट ग्रेवी पकाने के बाद ये एकदम अच्छे से पक चुकी है। देखिए तेल साइड साइड छोड़ दिया इसने। तो अब हम डाल देंगे टमाटर की प्योरी और इसको भी बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे एक बार। और आप देख सकते हैं इसका धीरे धीरे कलर चेंज होएगा। टमाटर प्योरी डालने से इसका कलर काफ़ी अच्छा आ गया है और कितना बढ़िया लग रहा है एकदम। तो अब हम इसमें टमाटर प्योरी मिक्स करने के बाद हम डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो आपको मतलब ज़्यादा नमक पसंद है तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, बट मैंने मीडियम ही डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है। और बस अब नमक को मिक्स कर लेंगे। और आप नोटिस करते जाना, मैंने इसमें ज़्यादा कुछ ड्राई मसाले नहीं डाले, बस हल्दी, अमचूर पाउडर और नमक डाला है अभी। और बस इतने ही मसाले डाले, इसमें मैंने कोई गरम मसाला यूज़ नहीं करा है, कोई पनीर मसाला नहीं यूज़ करा है। तो बस ये देखिए मेरी ग्रेवी काफ़ी अच्छी लग रही है। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे मटर। थोड़ी देर टमाटर पकने के बाद जब फिर मटर डाल देंगे और मटर को भी हम थोड़ा सा एक से दो मिनट पकने देंगे। वैसे हमने मटर को बॉईल तो कर ही लिया है, बट एक से दो मिनट और पकने देंगे। और इसको लो फ्लेम में या लो मीडियम फ्लेम में आप इसको थोड़ी देर एक से दो मिनट मटर को पकने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद एक से दो मिनट बाद आप देख सकते हैं ऑयल छोड़ने लगा है ग्रेवी, तो हम यहाँ पे पानी डाल देंगे। और पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे बिकॉज़ हमें थोड़ी सी ग्रेवी ज़्यादा करनी है, बस इसीलिए हल्का सा पानी डालेंगे, एक कटोरी समथिंग। और बस इसको बॉईल आने देंगे। तो कुछ देर बाद आप देख सकते हैं बॉईल आ गया और ग्रेवी काफ़ी अच्छी बन गई है। तो यहाँ पे हमारी ग्रेवी भी बनकर काफ़ी अच्छी ग्रेवी बनकर रेडी हुई है। अब हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट्स और मेन इंग्रेडिएंट्स हम पनीर डालेंगे इसमें। और पनीर को भी इसमें एक से दो मिनट हम रहने देंगे ताकि इसका जो ग्रेवी है वो थोड़ा पनीर के अंदर जाना चाहिए और बहुत यम लगेगा। तो यहाँ पे हमने पनीर डाल दिया है और पनीर को आप ज़्यादा मिक्स नहीं करिएगा, नहीं तो अगर ज़्यादा मिक्स करने से क्या होगा, पनीर छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएगी बिकॉज़ पनीर काफ़ी सॉफ्ट होती है। तो बस हम इसको इस तरीके से मिक्स करके छोड़ देंगे एक से दो मिनट के लिए। और बस हमारी सब्ज़ी यहाँ बनकर रेडी हो गई है। आप इसमें कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। मैंने कसूरी मेथी नहीं डाले बिकॉज़ बच्चे नहीं खाते हैं। कसूरी मेथी से थोड़ा फ्लेवर चेंज हो जाता है, बस और कुछ नहीं। बाकी आप देख सकते हैं सब्ज़ी एकदम बिल्कुल मार्केट जैसी, एकदम यमी सी, एकदम टेस्टी सी और कम मसाले से बनकर रेडी हो गई है। और आप इसको सर्व कर सकते हैं चावल के साथ, रोटी के साथ, जिसके साथ आपको मन करे। और यहाँ पे आप इसमें क्रीम भी डाल सकते हैं। मैंने भी लास्ट में थोड़ी सी क्रीम सर्विंग के टाइम डाली थी और धनिया पत्ती से आप गार्निश कर सकते हैं। मैंने ये सब कुछ नहीं किया है बिकॉज़ बच्चे धनिया पत्ती भी हटा देते हैं। सो यहाँ पे मेरी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। मैंने थोड़ा यहाँ पे क्रीम से गार्निश कर लिया, आप देख सकते हैं लास्ट लुक। तो बस फिर मैंने इसको चावल और रायता के साथ सर्व किया और मस्त हमारा लंच हो गया एकदम टेस्टी सा। तो कैसी लगी आप लोग को ये Recipe आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और मिलती हूँ फिर ऐसी अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।